नमस्कार, आप देख रहे हैं Pratapgarh Fitness, हम हैं राम कैलाश यादव। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं स्नान करने के बाद हमारे पूरे शरीर में चींटी जैसा क्यों काटता है, ये अधिकतर हमें बारिश में ही क्यों होता है, क्या कारण हो सकता है और उसका उपाय क्या हो सकता है। हमें भी पहले ऐसा होता था, हम जब भी स्नान कर लेते थे तो स्नान करने के तुरंत बाद हमारे पूरे शरीर में से चींटी जैसे काटते थे और जैसे कि कोई वहाँ चींटी काट रही पूरे शरीर में हमारे, बहुत अजीब से लगता था। तो काफ़ी लोग का कमेंट भी आया कि सर जी ये जो है अधिकतर बारिश के ही सीज़न में क्यों होता है, इसके पीछे क्या कारण हो सकता है। तो सब कुछ आपको वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर हम बात करते हैं बारिश के सीज़न में ही क्यों होता है, तो देखिए जो बारिश का सीज़न होता है तो बारिश का सीज़न गर्मी भी पड़ती है इस, इस सीज़न में। जैसे अभी मौसम चल रहा है जुलाई का, तो अभी भी जो है बारिश होता है, तो बारिश की वजह से जो है देखने को मिलता है कि जब बारिश चली जाती है तो गर्मी ज़्यादा होती है, तो बारिश में गर्मी भी रहती है, ऐसा नहीं कि ठंडी के सीज़न आ जाता है। तो बारिश के सीज़न में होने का जो मुख्य कारण है, जैसे कि कई कारण देखने को मिलते हैं, जो इसके मुख्य कारण की हम बात करेंगे। कुछ लोग तो ये भी हो सकता है कि हम बारिश में भीग गए हों, इसके कारण भी हमारे शरीर में चींटी जैसा काटता हो। पहली बारिश जो होती है तो पहली बारिश में भी क्या है, विषैला पानी माना जाता है कि हमें पहली बारिश में नहीं भीगना चाहिए। तो कुछ लोग नहीं भी भीगते हैं तो भी उनके शरीर में ऐसा होता है। अब हम बात कर लेते हैं कि बारिश सीजन में क्यों होता है। देखिए हमें जो, हमें जहाँ तक पता चला, हमारा जिस तरह से ठीक हुआ, हमें भी ऐसा समस्या दिक्कत थी, लेकिन हमारा अभी तो पूरी तरह से ठीक हो गया है। अभी हमारे शरीर में खुजली नहीं होता है, जो चींटी जैसा काटता था बिल्कुल नहीं होता है। और काफ़ी लोग जो है कमेंट करते हैं कि सर जी जो है बारिश का ही सीजन में क्यों हो रहा है। तो देखिए ये जो हमें जो पता लगा है जिस हिसाब से कि जैसे कि आपके शरीर में मिट्टी अगर है पीठ में, जैसे कि हम स्नान करते हैं तो ऐसा होता है कि हम कितना भी स्नान कर लें, जहाँ तक हमारा पीठ के पीछे साइड में हमारे हाथ नहीं पहुँच सकते। अपने दोनों हाथ में पीठी नहाते समय सोचते हैं कि पीठ पीठ पूरा घिस लें तो हमारा हाथ नहीं पहुँचता। तो जहाँ हमारा हाथ नहीं पहुँचता वहाँ पर मिट्टी हो सकती है, तो मिट्टी के कारण। लेकिन यही मिट्टी तो हमेशा रहती है, ठंडी में भी रहता है, लेकिन कुछ लोग कहना है कि ठंडी में नहीं होता है। तो गर्मी होने का और भी कारण है क्या, जब हमारे शरीर में मिट्टी होता है उसी के साथ साथ हमें पसीने भी होते हैं। तो जब पसीना हमारे शरीर में होगा तो जो हल्की भी मिट्टी रहती है तो वो फूलने लगती है, मिट्टी जो है फूलने लगती है। तो उस समय क्या है कि वो दिखाई देने लगती है। अगर हम घिसते हैं तो वहाँ पर मिट्टी जैसा निकलता है। तो बारिश के सीजन में यही होता है कि बारिश भी पड़ रहा है, पसीना भी बहुत होता है, तो उससे क्या है कि हमारे शरीर में नमी ज़्यादा रहती है उस समय, और हमारा शरीर चिपचिपा भी रहता है। तो चिपचिपा होने के कारण हमारे पूरे शरीर में जहाँ पर मिट्टी लगी है वो फूल जाती है मिट्टी। जब मिट्टी फूल जाती है तो उस समय हम स्नान करने के लिए जाते हैं। जब स्नान करते हैं तो हमारे शरीर में क्या है, हमारा हाथ पीठ के उस साइड नहीं पहुंच पाता है जहाँ पर मिट्टियाँ होती हैं। तो वहाँ पर क्या है कि हम अपना हाथ हर जगह पहुँचा लेते हैं, पे सीने पे, पेट पे घिस लेते हैं। लेकिन क्या है कि हम अपने हाथ को अपने पीठ के पीछे साइड जो ऐसे जगह है जहाँ पीठ पर नहीं पहुँच सकता हमारा हाथ, तो वहाँ पर जो है मिट्टी बनी रहती है। हम जैसे ही स्नान करके घर में आते हैं कि कपड़ा पहन लेते हैं, कपड़ा पहन पहनने से पहले या पहनने के बाद ही ये शुरू हो जाता है चींटी जैसा काटना पूरी शरीर में। कुछ देर तक, लगभग दो मिनट पाँच मिनट तक ऐसे चींटी की तरह काटता है, अजीब सा लगता है। लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना होता है कि सर जी आ, हम तो जो है अच्छी तरह से नहाते हैं, हमारे मैल भी नहीं है, तो लेकिन फिर भी हमें जो दिखा मैल के हिसाब से हमें दिखा है। और भी हो सकता है मिनरल्स विटामिन की कमी से भी हो सकता है, या अधिक नशा वगैरह कर रहे हो तो भी हो सकता है। और कई बार ऐसा देखने को मिला है कि हो जाता है। और अगर हम बात करते हैं तो इसमें लोग ये भी कहते हैं कि सर जी हमें जो है कोई मिनरल मिनरल्स और प्रोटीन विटामिन की कोई कमी नहीं है। और कुछ लोग तो डॉक्टर के पास भी गए हैं, वहाँ से दवा भी कराए हैं, इसका पूरा जो है आ, उसका पूरा जांच भी करवा लिए शरीर का कि किस कारण से हो रहा है, तो बिल्कुल नॉर्मल भी निकल रहा है और बिल्कुल नॉर्मल है, बोलते हैं बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, हमने चेकअप भी करवाया शरीर अपना, तो ऐसे उसमें बताया जाता है डॉक्टर द्वारा कि आपके कोई चीज़ दिक्कत नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है। जब नॉर्मल है तो हो सकता है कि आपके पीठ के जैसी स्नान कर रहे हैं ना, तो वहाँ पीठ पर आपका हाथ नहीं पहुँचता, वहाँ पर आप जो है किसी दूसरे घर में सदस्य से आप वहाँ घिसवा कर देख सकते हैं, आपको मिट्टी देखने को मिलेगी। जो बारिश के सीज़न में जो अधिकतर होता है, बारिश के सीज़न में यही कारण है कि उस समय हमें पसीना होता है, पसीने के साथ साथ बारिश भी होता है, शरीर पूरा से पानी पानी जैसा बना रहता है, नमी शरीर में बनी रहती है और पसीना हमेशा रहता है गर्मी के सीज़न में। तो क्या है कि जब गर्मी ज़्यादा पड़ने लगती है, पसीना होता है, तो हमारी जो शरीर की मिट्टी होती है वो फूलने लगती है, चाहे हल्की परत परत हो मिट्टी या ज़्यादा हो, आप उसको भी ध्यान देकर देख सकते हैं। तो बारिश में जो होता है मेन यही कारण है कि मिट्टी का हमें दिखाई दिया। और हम भी कई जो है दिनों से परेशान थे, का, काफ़ी दिनों से परेशान थे, हमें भी चींटी की तरह काटती, जैसे ही स्नान कर लेते थे, स्नान करने के बाद ही जैसे हम कपड़ा पहनने पहनने चलते थे और कपड़े पहन भी लेते थे, कभी-कभी कपड़े पहनने से पहले भी चींटी की तरह काटने लगता था और कभी-कभी कपड़ा पहनने के बाद जो है ऐसे चींटी की तरह बहुत ऐसे जैसे कोई सुई चुभा रहा हो, इस तरह का ऐसे पूरे शरीर में से होता था। तो हमें ऐसा एहसास हुआ खुद कि ये मिट्टी कारण है। फिर हमने मिट्टी जो घिसा बहुत जो है, एक सरसों का पहले बुकवा होता है, उसको भी घिसने का हमने काम किया था, उससे भी हमें काफ़ी राहत हुआ। लेकिन अभी जो है हमें नहीं होता है। जब हमारे पीठ की पीठ में, शरीर में मिट्टी जमेगी तभी हमें ये दिखाई देता है। लेकिन जो लोग कहते हैं कि ये जो है हो सकता है कि मिनरल्स विटामिन कमी से ये कोई बीमारी तो नहीं है। तो देखिए, अगर आपका एक बात हम और कहना चाहूँगा, जैसे कि आप अपने शरीर की पूरी एक बार घिस लीजिए, मिट्टी को पूरा घिसवा दीजिए, अच्छे कंपनी का जो है साबुन से आप नहाइए जिसमें जो है बढ़िया हो, तो उससे क्या है कि हो सकता है ठीक हो जाए। लेकिन अगर नहीं ठीक हो रहा है तो इसका मतलब भाई हो सकता है कि आपके शरीर के अंदर और कोई दिक्कत समस्या हो सकती है, इसे आप अपने जो है डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। लेकिन डॉक्टर से संपर्क करने के बाद भी कुछ लोग का कमेंट आता है कि सर जी हमने तो सब जांच करवा लिया, सब चेकअप करवा लिया, सब हर चीज़ हमारे शरीर में नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है, तब ऐसा क्यों हो रहा है? जब ऐसा क्यों हो रहा है तो हमें जो लगा हमारा तो ऐसे ही ठीक हुआ है, मिट्टी के कारण हमें समझ में आया है। बारिश में यही है कि आपके शरीर में नमी रहती है, पसीना होता है, उस पसीने के कारण जो है आपके शरीर में खुजली होती है। पसीने से अगर मिट्टी लगी है तो पसीने से वो मिट्टी निकलने लगेगी। तो ये बातें आपको ध्यान में रख करके एक बार देख लेना है। अगर इससे आराम हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं आराम होता है तो आप अपने नज़दीकी जो भी डॉक्टर हैं उन्हें दिखा दीजिए। और नीम की पत्तियां से भी आप उबाल लीजिए, उस नीम की पत्ती से भी घिस घिसिए खूब, हो सकता है और कोई दिक्कत समस्या हो उससे आराम हो जाता है। तो हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। मन में कोई सवाल है तो कमेंट करना न भूलें।